डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में एक ऐसा Concept है कि जिसके प्रति बहुत ही उत्सुकता होती है सब में, और वो Concept है Landing Page. कई बार कई सारे फनल्स में, कई सारी मार्केटिंग्स में, कई सारे आर्टिकल्स में आपने Landing Page ये शब्द कई बार सुना होगा। हालांकि ये पेज है, Website से रिलेटेड है, ये तो हमें समझ में आ जाता है, लेकिन 100 में से 99% लोगों को कंफ्यूजन होता है कि आखिर Landing Page क्या होता है। नमस्ते, मेरा नाम sandeep bhansali है। मैं डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूं हिंदी में और समझाता हूं कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर हम अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए-नए रास्ते खोल सकते हैं। अगर डिजिटल मार्केटिंग से ऑनलाइन किसी भी तरीके से पैसे कमाना चाहते हैं तो Landing Page एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आइए अब इस Video में मैं आप लोगों को Landing Page से अवगत कराने वाला हूं। Landing Page क्या होता है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, इसके Components क्या-क्या होते हैं और इतना जरूरी क्यों होता है Landing Page, इसके ऊपर एक 5-10 मिनट गहराई से बात करेंगे। मैं आप लोगों के साथ मेरा स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, जहां मैं आपको Landing Page के बारे में डिटेल्स दूंगा और प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कुछ Landing Pages के Landing Pages होते कैसे हैं। अब बात कर रहे हैं कि एक Landing Page क्या होता है। What is a landing page? Simple है। Landing Page जो होता है वो यूजुअली एक स्टैंड अलोन पेज होता है। स्टैंड अलोन पेज का मतलब यह है कि जब एक Website होती है तो उस पर कई सारे प्रकार के पेजेस होते हैं। Homepage होता है, अबाउट अस होता है, कॉन्टैक्ट अस होता है वगैरह। तो ये सारे पेजेस इकट्ठा होते हैं एक जगह, लेकिन Landing Page एक अकेला पेज होता है। ये वो पेज होता है जहां पे कस्टमर लैंड करता है लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद। ये स्पेसिफिकली बनाया होता है एडवर्टाइजिंग के लिए, मार्केटिंग के लिए, सेलिंग के लिए। इसकी सबसे विशेष बात यह होती है कि ये एक सिंगल गोल के लिए बनाया होता है और इसका एक सिंगल कॉल टू एक्शन होता है। अब थोड़ी सी थियरी हो गई, क्यों ना इसे प्रैक्टिकली देखा जाए तो हमें समझ में आएगा कि एक्चुअली एक Landing Page क्या होता है।
जो अभी आपके स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये एक Landing Page है। इस तरह के कई सारे Landing Pages जब मेरे आसपास आते हैं, मेरे जहन में आते हैं, मुझे दिखाई देते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे, तो मैं इन्हें सेव करता हूं स्टडी करने के पर्पस से। अभी जो आप आपके सामने देख रहे हैं ये एक Landing Page है। अब ये प्रोडक्ट क्या है और क्या बेच रहे हैं या क्या कर रहे हैं उस पर हम ध्यान नहीं देंगे। हमें सिर्फ इस Landing Page के Concept को समझना है। इस Landing Page पे हेडलाइंस लिखी हुई हैं जहां ये प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हैं। विजुअल रिप्रेजेंटेशन है इनके प्रोडक्ट का, दिखा रहे हैं कि इनका प्रोडक्ट क्या है। नाम और ईमेल आईडी लेने के लिए एक छोटा सा फॉर्म है, यानी लीड कलेक्ट करने के लिए यहां पे एक कॉल टू एक्शन है। उसके बाद इस प्रोडक्ट के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। जो भी इस प्रोडक्ट की यूएसपी है उसको बताया गया है, जो मिस्टेक्स यूजुअली लोग करते हैं उसको बताया गया है, इसमें क्या-क्या नहीं मिलेगा, क्या-क्या नहीं करना है वो बताया है, क्या-क्या करना है वो बताया है, और स्टैटिस्टिक्स के साथ-साथ कस्टमर एक्सपीरियंसेस भी बताए हैं, रिजल्ट्स बताए गए हैं, और सबसे एंड में अगर आप जाओगे नीचे तो दोबारा एक बार कॉल टू एक्शन दिया गया है। ये एक बहुत ही टिपिकल टिपिकल Landing Page है। इसी प्रकार से आपको कुछ और Landing Pages दिखाता हूं। अब ये एक टिपिकल Landing Page है जहां पर सिर्फ लीड कलेक्ट किया जा रहा है, शायद कुछ बेचा नहीं जा रहा है, सिर्फ लीड कलेक्ट करना है। हेडलाइन है, विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, फॉर्म है, आपको इसमें क्या मिलने वाला है वो सब कुछ दिया गया है। कुछ वीडियोस भी रखे हुए हैं, सवाल पूछे हुए हैं कॉमन, उनके जवाब दिए हुए हैं। जिनके बारे में ये सब कुछ है उनके बारे में ये सारी इंफॉर्मेशन और लोगों के रिव्यूज कि कौन-कौन कस्टमर्स ने यूज किया, उनका क्या-क्या फायदा हुआ, और इन रिव्यूज के बाद नीचे दोबारा एक बार कंक्लूजन में वही फॉर्म एक बार दोबारा दिया गया कि किसी को वापस ऊपर तक स्क्रॉल करने की जरूरत ना पड़े। अब ये छोटे Landing Pages हैं, कभी-कभी Landing Pages बहुत बड़े भी होते हैं। ये देखिए, ये एक फिल्म मेकर चौदह दिन का कोई कोर्स है, उसका Landing Page है। यहाँ पर उन्होंने एक वीडियो डाला है जहां वो खुद बता रहे हैं अपने बारे में, अपने प्रोग्राम के बारे में। कॉल टू एक्शन दिया हुआ है कि आप यहाँ पे बटन दबा के शुरू कर सकते हैं। उनकी क्रेडिबिलिटी यहाँ पे बताई गई है। चौदह दिनों का जो ये कोर्स है इसका एजेंडा क्या है, पहले दिन ये सिखाएंगे, दूसरे दिन ये, तीसरे दिन ये, चौथे दिन ये, इस प्रकार से डे आफ्टर डे उन्होंने डिटेल में बताया गया है कि उनके इस कोर्स में, उनके इस प्रोग्राम में वो क्या-क्या सिखाने वाले हैं।
अब इस कोर्स के साथ उन्हें और क्या-क्या मिलेगा, बोनस जिसे हम कहते हैं, इन बोनसेस के बारे में बताया है, इसकी क्वालिटी बताई है कि ये फास्ट है, सिंपल है, इजी है। इसके साथ कौन-कौन से सॉफ्टवेयर्स वो दे रहे हैं डिस्काउंट में, वो सब बताया गया है। कौन सिखाएगा, इंस्ट्रक्टर्स के बारे में डिटेल्स दिए गए हैं, इनके कुछ वीडियो रिसोर्सेज दिए हैं, ये कोर्स किसके लिए है उनके बारे में बताया गया है, किसके लिए नहीं है वो भी बताया गया है। और कस्टमर रिव्यूज के साथ-साथ कुछ मैसेजेस किस किस ब्रांड के लिए इन्होंने काम किया है, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, और सबसे एंड में जाके दोबारा एक बार कॉल टू एक्शन। ये कितना टिपिकल Landing Page है। उम्मीद करता हूं कि ये देखने के बाद आपके जहन में अब कॉन्सेप्ट लेवल पर क्लियर हो चुका होगा कि Landing Page किसे कहा जाता है। तो एक बार दोबारा रिफ्रेश कर रहा हूं ताकि इस कॉन्सेप्ट को हम एकदम अच्छी तरह से समझ जाएं। Landing Page यूजुअली एक स्टैंड अलोन पेज होता है, सिंगल पेज होता है, जहां पे कस्टमर एड में, सोशल मीडिया पर या जहां कहीं पर भी लिंक मिलती है उसे क्लिक करके पहुंचता है, लैंड करता है, उसे Landing Page कहते हैं। ये Landing Page एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग या सेलिंग के लिए स्पेसिफिकली बनाया जाता है और इस Landing Page पे हमेशा एक सिंगल कॉल टू एक्शन होता है, एक टारगेट होता है जिस टारगेट को लेकर ये पूरा Landing Page बनाया जाता है। कई बार हमारे जहन में ये सवाल आता है कि एक Landing Page और एक Homepage में, कि जो Website का फर्स्ट पेज होता है उसमें डिफरेंस क्या होता है। Landing Page और Homepage के बीच का जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि एक Homepage जो होता है उसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप digital azadi के Homepage पे जाओगे तो वहां पे मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है, डिजिटल मार्केटिंग के बारे में इंफॉर्मेशन है, कोर्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन है, मेरे स्टूडेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन है, कई सारी इंफॉर्मेशन उस Homepage पे दी हुई। लेकिन एक Landing Page पे स्पेसिफिक सिर्फ उस कोर्स के अंदर की इंफॉर्मेशन या उस प्रोग्राम जो भी उस Landing Page पे बेचा जा रहा है उसके रिलेटेड स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन उस पेज पे होती है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन नहीं होती। एक Homepage पर रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स होते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की बातें करते हैं। जैसे मेरे digital azadi के Homepage पे आपको लोकनीति मिलेगा, धन नीति मिलेगा, रणनीति मिलेगा, राजनीति मिलेगा। सारे कोर्सेज के बारे में बताया गया है, सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बताया गया है। लेकिन अगर मैं एक पेज बनाऊं जिसपे मैं सिर्फ लोकनीति के बारे में ही बताऊं कि इस कोर्स में क्या-क्या है, तो वो Landing Page कहलाएगा, क्योंकि वहां पे मैं सिंगल प्रोडक्ट या सिंगल सर्विस की बात कर रहा हूं।
एक होम पेज पे बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस होती हैं, बहुत सारी नेविगेशंस होती है। जैसे होम पेज पे बटन होता है कि अगर आप अबाउट अस चाहते हैं तो यहाँ चले जाइए, कॉन्टैक्ट अस करना चाहते हैं तो यहाँ चले जाइए, ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो ये बटन दबाइए। ऐसा Landing Page पे नहीं होता। Landing Page पे हमेशा एक ही ऑब्जेक्टिव होता है और एक ही कॉल टू एक्शन होता है जहां आपको क्लिक करना है। होम पेज पे बहुत सारे कॉल टू एक्शंस हो सकते हैं, जैसे कोर्स खरीदिए, अगर कोर्स नहीं खरीदना है तो ईमेल आईडी दे दीजिए, अगर संपर्क करना है तो यहाँ पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे call to actions home page पर होते हैं। Landing Page पर एक ही कॉल टू एक्शन होता है, या हम लीड कलेक्ट कर रहे होते हैं या हम कुछ सेल कर रहे होते हैं। ओके, आई होप कि ये जानने के बाद आपको एक होम पेज और एक Landing Page में क्या डिफरेंस होता है ये क्लियरली समझ में आ चुका होगा। अगर आप क्लियर है तो प्लीज चैट और कमेंट्स में क्लियर टाइप कीजिए। क्लियर, क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? आइए अब आपको बता रहा हूं कि Landing Pages के Types कौन-कौन से होते हैं। प्राइमरीली Landing Pages जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, लीड जनरेशन और क्लिक थ्रू। लीड जनरेशन वाला जो Landing Page होता है वो सिर्फ लीड कलेक्ट करने के लिए होता है, जहां पे आप सिर्फ नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और मे बी चाहे तो शहर या कोई एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन और चाहे, सिर्फ इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर रहे होते हैं। इसे यूजुअली स्क्वीज पेज भी कहते हैं। ये लीड जनरेशन का इंटेंशन रखता है। और जो सेकंड टाइप है Landing Page का वो होता है क्लिक थ्रू, जहां पर यूजुअली हम कुछ ना कुछ सेल कर रहे होते हैं, या कोई प्रोडक्ट या कोई सर्विस या कोई सब्सक्रिप्शन, जैसे कि कोई कोर्स या कोई वर्कशॉप या कुछ भी। तो ये दो प्रकार के Landing Pages होते हैं जो सबसे कॉमन है। एक है लीड जनरेशन, जहां हम लीड्स जनरेट कर रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं, और एक होता है क्लिक थ्रू, जहां पर हम कुछ ना कुछ बेच रहे हैं। अब वो कौन सी क्वालिटीज हैं जो एक अच्छे Landing Page में होनी बहुत जरूरी है? एक अच्छा Landing Page तभी अच्छा कहलाता है जब वो सिंगुलर फोकस का हो। पूरा Landing Page जो बना हुआ है, उसका जो भी ढांचा है, उसमें जो भी क्रिएटिव्स यूज किए हैं, जो भी लिखा हुआ है, उस सब का इंटेंशन, मकसद कुछ एक होना जरूरी है। कॉम्पेलिंग कॉपी होनी चाहिए। कॉम्पेलिंग कॉपी का मतलब यह होता है कि जब कोई व्यक्ति उस Landing Page को शुरुआत से देखना शुरू करे बाय द टाइम वो उस Landing Page से गुजरे, उसे ऐसे लगना चाहिए कि ये मैं क्लिक करूँ और जो भी ऑफर मुझे मिल रहा है ये बहुत अच्छा है, मेरे बहुत सारे प्रॉब्लम्स इससे सॉल्व होने वाले हैं, और उसे अंदर से ऐसा महसूस होना चाहिए कि वो क्लिक करके ऑप्ट करे या खरीदे या लीड जनरेट, लीड अपना दे दे या जो भी कॉल टू एक्शन है वो करे। हमें कोई झूठी टेक्निक या कोई झूठे वादे करके या कोई लुभावना कम प्राइस बताकर ज्यादा लेना है, ये वाली टेक्निक्स में मैं बिलीव नहीं करता। उसे मैनिपुलेशन कहते हैं। हमें किसी को मैनिपुलेट नहीं करना है, कॉम्पेल करना है। अपने प्रोडक्ट के बारे में इतना अच्छा बताना है कि सामने वाले को लगे कि हाँ मुझे ये चाहिए। उसे कहते हैं कॉम्पेलिंग कॉपी। अच्छा Landing Page वो होता है जिसमें जो कॉल टू एक्शन हो वो आई कैचिंग हो, अट्रैक्टिव हो, और फोर्थ क्वालिटी कि वो सबसे जल्दी लोड हो जाए। यूजुअली सोशल मीडिया मार्केटिंग में या सर्च इंजन मार्केटिंग में जहाँ हम एड्स लगाते हैं, वहाँ अगर कोई लिंक हमने दी है, कोई व्यक्ति उस एड पे क्लिक करे और फिर Landing Page खुलने में अगर समय लगे तो वो लीड जो है, वो प्रोस्पेक्ट जो है वो चला जाता है। इसीलिए Landing Page की जो लोडिंग स्पीड है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आइए अब आपको आगे बता रहा हूँ कि एक अच्छे Landing Page के Components क्या-क्या होते हैं। एक अच्छे Landing Page में ये छह Components का होना बहुत ही आवश्यक होता है। सबसे पहले हुक, वो पहला वाक्य कि जो Landing Page के सबसे ऊपर होता है, जिसे हेडलाइन या सब हेडलाइन आप कह सकते हैं, कि जिसे पढ़ने के बाद व्यक्ति जो है वो उस Landing Page को पूरा पढ़ने के लिए उत्सुक हो जाए, इसे हम कहते हैं हुक। हुक के साथ आवश्यक होता है फीचर एंड बेनिफिट्स, कि जो भी आपका प्रोडक्ट है या आपकी सर्विस है उससे जो प्रोस्पेक्ट है उसका क्या फायदा होगा, यह बताना आवश्यक होता है। सोशल प्रूफ कि आपका ये प्रोडक्ट कितने लोगों ने इस्तेमाल किया है और उनकी क्या प्रक्रिया है, प्रतिक्रिया है। अर्जेंसी, स्कैरसिटी कि अगर आपने अभी ये नहीं लिया तो आप क्या मिस कर दोगे, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आप गंवा बैठोगे, उसका एक मार्केटिंग करना। साथ में रिस्क रिवर्सल। रिस्क रिवर्सल का मतलब ये होता है कि जो भी आपकी जिंदगी में प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को कैसे सुधारा जाएगा हमारा ये प्रोडक्ट लेकर। और लास्ट में होता है कॉल टू एक्शन। सर्वसाधारण हम जब कंटेंट मार्केटिंग की बात करते हैं तो ये छह चीजें हम हर जगह पाते हैं।
हर जगह इन्हीं छह चीजों का होना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन एक Landing Page कॉपी, अच्छी कॉपी सिर्फ तभी कहलाती है जब ये सारे कंपोनेंट्स बहुत ही अच्छी तरीके से वहां पे सजाए गए हो, क्योंकि तभी आपकी कॉपी जो है वो कॉम्पेलिंग कॉपी कहलाती है। अगर आप Landing Pages बनाना चाहते हैं तो कौन-कौन से ऐसे टूल्स हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं Landing Pages बनाने के लिए। सबसे पहले तो आप वर्डप्रेस में Landing Pages बना सकते हैं। वर्डप्रेस जो हम digital azadi के Website शस्त्र में सीखते हैं, वहीं पर अगर आप एक इंडिविजुअल पेज बनाएं और उसमें ये सारा डिजाइनिंग कर लें, सारे कॉन्सेप्ट्स अगर आप उसमें उतारें, तो ये अपने आप में एक Landing Page की तरह आप उपयोग कर सकते हैं इसका। ओके, आपको कोई और एक्सटर्नल सर्विस खरीदने की जरूरत नहीं। लेकिन कुछ ऐसी सर्विस देने वाले लोग हैं जो Landing Page में मास्टर हैं, स्पेशलाइज्ड है, कि जिनके टूल्स इतने आसान हैं कि आप बहुत कम समय में बहुत खूबसूरत Landing Pages क्रिएट कर सकते हैं। उन कुछ सर्विसेज का नाम मैं आपको बता रहा हूं। Optin press, click funnels, click funnels जो मैं यूज करता हूं, कन्वर्ट किट, कन्वर्ट किट के अंदर भी Landing Pages की फैसिलिटी है, swipe pages, Unbounce, lead pages, insta page, ये सारे ही जो है ये प्रोफेशनली Landing Page बनाने के टूल्स हैं। इन सभी में कुछ समय के लिए फ्री ऑप्शन है, ट्रायल पीरियड है, तो आप इन्हें यूज करके इस, इनके इस्तेमाल करने की जो इजीनेस है वो आप चेक कर सकते हैं, इनका स्पीड आप टेस्ट कर सकते हैं, और फिर जिसके डिजाइनिंग और जिसका स्पीड आपको सबसे अच्छा लगे फिर वो आप यूज कर सकते हैं अपने फनल्स के लिए। ओके, ये सारे ऑप्शंस हैं और इससे भी ज्यादा ऑप्शंस हैं, लेकिन ये सबसे अच्छे ऑप्शंस हैं जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं। अब फाइनली बात करते हैं कि एक Landing Page इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है। Landing Page इतना जरूरी सिर्फ इसीलिए होता है क्योंकि ये वो जगह है जहां पर एक प्रोस्पेक्ट जो है वो आपका लीड बनता है। जब आप सोशल मीडिया मार्केटिंग करते हैं, सर्च इंजन मार्केटिंग करते हैं, एड्स लगाते हैं, तो जब लोग उस एड पे क्लिक करते हैं, आपके Landing Page पे आते हैं, और Landing Page वो जगह है जहां वो आपको अपना नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर देते हैं और ये दर्ज करते हैं कि हम आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं। Landing Page जरूरी इसलिए है क्योंकि ये वो जगह है जहां पे आपका लीड आपके कस्टमर में डायरेक्टली चेंज हो सकता है।
ये अगर कॉम्पेलिंग कॉपी आपने अच्छे प्रकार से लिखी तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं कि जिनके लिए आपको वेबिनार भी करने की जरूरत नहीं पड़ती, आपको किसी प्रकार की सेल पिच करने की जरूरत नहीं पड़ती, कॉलिंग करने की जरूरत नहीं पड़ती, फॉलोअप की जरूरत नहीं पड़ती। कस्टमर एड पे क्लिक करके Landing Page पे आता है, वहीं पे सब कुछ पढ़ता है, सीधे पेमेंट करता है और आपका प्रोडक्ट परचेस कर लेता है। अब सिर्फ इस बात को आप इमेजिन कीजिए, मानकर चलिए कि जैसे मैं अपने कोर्सेज दे रहा हूं, अगर ऐसे कोर्सेज मैं सीधा Landing Page से बेचना शुरू करूं और अगर मेरा Landing Page उतना अच्छा हो कि जहां पे मेरे कोर्स के लिए मुझे बाकी कुछ ना करना हो, तो ऑटोमेटिकली मेरा जो फनल है ये ऑटोमेटेड हो जाएगा। मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ उस Landing Page की तरफ मुझे एड्स लगा के ट्रैफिक भेजना है, लोगों को भेजना है, ऑटोमेटिकली सेलिंग शुरू हो जाए। इसीलिए Landing Pages इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जो पैसा, the money spent on traffic is of no use without a great landing page. आप कितना भी पैसा एड्स पे खर्च कीजिए, एड्स पे पैसा खर्च करोगे तो जो प्लेटफॉर्म है, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, उस प्लेटफॉर्म का काम सिर्फ इतना है कि उसके जो मेंबर्स हैं वो आपके एड पे क्लिक करें। जहां पे वो क्लिक करते हैं उस प्लेटफॉर्म का काम खत्म हो जाता है। लेकिन आपकी कहानी तो उस क्लिक के बाद शुरू होती है। जब वो प्रोस्पेक्ट क्लिक करके Landing Page पे आएगा, उस पॉइंट से लेकर वो आपका लाइफ लॉन्ग कस्टमर बना रहे, ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तभी आप जो पैसा खर्च कर रहे हो एड्स में, उसके सामने आपको रिटर्न्स मिलना शुरू होते हैं। इसीलिए कहता हूं कि जो भी पैसा आप खर्च करोगे एड्स पे, उसका कोई फायदा नहीं है अगर आपका Landing Page अच्छा नहीं है। एक Landing Page की कीमत, एक Landing Page बनाने जाओगे अगर, तो बहुत आसानी से पंद्रह बीस हजार रुपया मिनिमम चार्ज करते हैं। मिनिमम पंद्रह बीस हजार रुपया एक Landing Page के लिए मिनिमम चार्ज किया जाता है। अपवर्ड दो लाख, तीन लाख, पांच लाख रुपया भी लोग लेते हैं एक Landing Page डिजाइन करने के लिए। इस बात की गहराई को समझिए दोबारा एक बार, एक Landing Page बनाने की कॉस्ट पंद्रह हजार से लाखों रुपए तक जाती है।
समझ रहे हैं क्यों बता रहा हूं ये? इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर आप एक Landing Page अच्छे से डिजाइन करना सीख गए, सिर्फ एक Landing Page अच्छी तरीके से डिजाइन करना सीख जाएं, तो अपने आप में ये एक बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा बिजनेस है और बहुत इन डिमांड जॉब है, इन डिमांड है। ध्यान रखना मेरी ये बात। एक Landing Page अगर आप अच्छे से डिजाइन करना सीख जाओ तो एक Landing Page डिजाइनर की भांति आप महीना लाख, डेढ़ लाख, दो लाख रुपया अपने घर बैठे आसानी से अपनी शर्तों पे काम करके कमा सकते हैं। ये बहुत ही इन डिमांड वाला काम है और इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक वेब पेज डिजाइनिंग सीखना है। तो मुझसे कई बार लोग कहते हैं कि सर, आपसे जो हम लोकनीति का कोर्स ले रहे हैं जहां आप Website बनाना सिखाते हैं, क्या हम इसमें से पैसा कमा सकते हैं? ये उसका जवाब है कि अगर आप Website, वेब पेज बनाना अच्छे से सीख जाएं, प्रैक्टिस करें उसकी अच्छी तरह, कॉन्सेप्चुअली उसमें ध्यान दें, आप अपना ऑब्जर्वेशन अच्छा रखें, तो इस इसे आप अपना फुल टाइम प्रोफेशन बना सकते हैं। इसमें इतने पैसे कमाने का स्कोप है। आई होप Landing Page ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा और पसंद आया होगा, और उम्मीद करता हूं कि आपके अंदर ये थोड़ी सी उत्सुकता जागी होगी कि आप Landing Page कैसे डिजाइन किया जाता है उसके बारे में सीखना चाहेंगे। मेरे आने वाले वीडियोस में मैं Landing Pages कैसे डिजाइन किए जाते हैं इसके ऊपर भी फोकस करूंगा, लेकिन आज मेरे पास आपके लिए इतना ही था। गाइस, मैं डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूं हिंदी में। चाहता हूं कि आप लोग डिजिटल मार्केटिंग सीखना जल्द से जल्द शुरू करें और इसके लिए मैंने एक फ्री कोर्स बनाया है जिसका नाम सुनीति है। इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उस डिस्क्रिप्शन में आपको इस कोर्स की लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पे क्लिक कीजिए, मेरा फ्री कोर्स लीजिए और डिजिटल मार्केटिंग फ्री में सीखना शुरू कीजिए। मैं जानता हूं कि अगर आप इस राह पे चल पड़े तो आप अपने गोल्स तक, अपने लक्ष्य तक बहुत आसानी से बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे, क्योंकि मैं आपके साथ हूं। साइन ऑफ करता हूं गाइस। मैं हूं sandeep bhansali, digital azadi का रचयिता, सिखाता हूं डिजिटल मार्केटिंग हिंदी में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको लगता है कि ये और लोगों तक पहुंचना चाहिए, तो भेज दीजिए इसे आगे, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और इस तरह के मेरे वीडियोस देखते रहने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिए।